हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक टू दानादर व्लॉग मेरा नाम है सुमित और आप देखरे इस तेम सुमित वुड़ा का व्लॉग आज हम आये है कुछ अपने दोस्तों के साथ यहां शिलादू तो यह देखें अपने साथ आए यार दोस्त और यह एक चिंगांडी परेश चला यहां इसको रस्ता ने मिलता मिलेगा यह हो चोटा सा पहाड जिस पर हम कुशिश कर रहे हैं कि हम चड़ पाए आज हम गेडिया मानने आए हम चार दोस्त तो यह अपने अमडी साब आके चले है पेंड कोट में एमडी साब आपका परमोशन सब्सक्राइब तर से सब्सक्राइब जादा है जादा ही होगी इतनी होगी यहां पर यहां पर लगानी पाएगी क्यूंकि यहां ऊपर चलना कहीं से भी पॉसिबल नहीं लगए और अपने मंदेजवार रुष्टों के अब जैसा कि आप सभी ने अभी देखा अमार कोड़ास्ता कहीं से मिलाने चड़ने का तो अब कहीं से चड़ने सकते यह अपने लॉंडे जो है और यह एक लंगूर कोशिश कर रहा है वे वे कांगरों एक साट को फॉन करो लाश उठाने आजाना पर चल चल जा जाए चल जाए बस अगर तुने यह वाला पोइंट क्रोस कर दिया ना वहां पर कुछ नी पहुंच गया तो और यह देखिए लंगूरों की प्रजाती से अरे कोई दिकर नी जान दे गड़ी देखी जाए चल चल थोड़ा सा अगे जाए वहां पर को स्पोर्ड मिल जाएगी यह देख टांग बाजू टुटे की कोई दिकर नी अपना ही टुटे का साग कुछ चड़ चड़ जा बस अरे तुमन जिल के बहुत करीब है बहुत करीब है मन्जिल के जा प्लेक लगा क्या कोई निया पके पर अर यह मद्टी साफ कर यार कुछ मर जाएगा बंदा यह देखिए इसको इसकी प्रेमिका ने दोखा दे दिया है और यह स्र्साइड करने चड़ा हूआ यह आप इसको आज ही दोखा मिला है अपनी गुल फ्रेंड से औरर अगर इसकी गुल्फ्रेंड यह व्लोग देख करी तो प्लीज माफ कर दें यह से यह तकलीज कि यहां से कुदने वाला है कि बहुरा मैंस को यह यह वाला कर दें तो पॉंच गया उपर तो इखांकर जूते खोल के जा आज जंडा लेरा नहीं है तुने क्यों अमडी साब क्या कहना चाहिए दो शब्द अब यह क्याना चाहिए तो मैंनेजर साब कुछ है आप दो शब्द कुछ कहना चाहिए मैंनेजर साब हलो है यह जैसा कि आप देख सकते है इसने बहुत पीकोशिश की यह उपर चड़ने की लेकिन चड़ नहीं पाया है यह आपसौस, क्या करना चुई तो इसकी पतिए, कोई नी जायगा है कोई दू आए यह बादर सुश outlined है ही दिखके आजा आजा हया शेलब तुम्लिट वाव है, हाथ जत्ट पर शकर और लरilee तो एप जिरत आप अपके अंडनां पॉर्द को पर जा की अप्रेद बीडिया दियो के लूंगते हैं augurn उन्माथ। अटे से जेत 높ी फोहित उपद्स सभी जो है यह मानने वारूमस से तो नहींए और फट चुकी है अपने इस को रिखी हमाद कशे को कि अपने.. ऐसा क्यों परो धिकिए उसको स्पोड बीछे गारा जा जाओ नेए नेए अपर कहा चड़ेगा तू वहां दे वेंटाइवे रहां आज पाचाला गे तो पेडिया बनी पैडिया बनी गिर गया ना वे शंम्षान काट ले खाना हो अपर एच क्ति लख्डियों खी निया आपर कमी , मैं पुसी बटा के अच्छी कहले यह ब्लोग भी बढ़ा रहा हूं पर समय तो जो बहुत ही बढ़िया जो बहुत ही बढ़िया देखा जाएगा काम तक ही है काम में अभी पाते है यह बहुत ही जुरूरी है तो अभी दोस्तो यह मानने वाला तवसे भी नहीं है चड़ गया है अब आगे आपको ख़बर मिल जाएगी अजर बंदा ओंदा स्कॉर्ट समझ रहे हो अरे बढ़िया बंदरों की परजाती से यह एक वार जो ठान लेता हो कर पे रहता है यह को भई आमने इसको बेजानी है यह सबूत है यह सबूत है यह सबूत है और इसको एक वार कैमरे में बुलगवाना चाहिए था कि अपनी मर्जी से यह उपर तो यह देखिए ओए लंगूर ओए मेरे लिए एक छोटा सा व्लॉग उनक लाई उपर से उपर जाके कैसा फील हो रहा है कैसा दिखे आदर को ब अधिए अधिए इसां पर चन नहीं लागर हो का सभी रस्ता मिल जाता कहीं से तो शाहर चड़ भी जाते क्योंकि एसी उल्टी खुरापातिया अकसर हमारे मवती है तो कि अभी तक तो कहीं भाई इस बंदे को मानना पड़ेगा यह बंदा यहां पॉंच की रहे गया जहां कि अपने एमडी साब की ने उमीर नी रखी गई थी बहुत ही बढ़िया इनके लिए जिस भी के माधियम से आप देख रहे ज्यादा से ज्यादा से लाइक शेयर करें मिनेजर साब क्या बोलना चाहें यह बोलना चाहें कि उनको की एक उपर से बढ़िया सब लॉग बढ़ांके म्डी साब कैसा लगता को बटता है कि आप में रखने अमन्टे रिस्क से और चूतिया बनते हैं इस्क से अजो कि अब इकुछ दिनों पहले बन क्या है है अम बताना तो नहीं चाहें कर यह बताना अच्छा नहीं लगता चले इसना तो बोलेगे कि नाम बनें इसक से जो किया जिस बंडे ने कर दिया चिछोट्या बनें इश्क से जो कि M.D साम ने किया आरे आरे तु मिलकुर नहीं है इसको तो बता रहे रहे है बस बस तु नाम का उगा दे यह देख सकते हैं कितना उपर पहुंची ग़ बैल अगर आप कभी नारकंडा साइड हिमाचल प्रदेश में आए हो अगर तो हिमाचल के बंदा देख रहे है तो यह वाला इस पॉइंट पर एज एक छोटा सा डाक है इस पॉइंट पर पॉंच यह ओपर कम से कम नहीं ते तीन मंजिला बिल्डिंग जितना उंचा तो है अगर स अगर सब्सक्राइब करें तो यह अपनी बिल्लो रानी खड़ी है इसमें अभी हम आया है तो अब इसका बेट करते हैं नीचे अगर आ गया जिंदा पहुंच याई वह लोग के चकर में नीचे रंग उस्योंग है वे साइड मनाला रोटेट करके हुआ हुआ है